हेलो मेरे फूडीज़, cookified with Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एग रोल की रेसिपी। अगर आप सुबह के नाश्ते में कुछ हेल्दी और हैवी खाना चाहते हैं ना, तो आप ये एग रोल बनाकर खा सकते हैं। एग रोल के लिए सबसे पहले हमें पराठा तैयार करना है और पराठा बनाने के लिए पहले हमें उसका डो तैयार करना है। तो डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी गेहूं का आटा और इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है मैदा, और मैदा मैंने यहाँ पे लिया है चार चम्मच। आप चाहो तो सिर्फ गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या सिर्फ मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मैदा और गेहूं के आटे का दोनों का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसके अंदर डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक। नमक डालने के बाद आटा और मैदे को मिला लेंगे। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब बारी है इसके अंदर ऑयल डालने की, और ऑयल मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच, और मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके अंदर कोई भी फ्लेवर नहीं होता है। ऑयल डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब बारी है इसके अंदर पानी डालकर इसका डो तैयार करने की, और पानी भी ना आपको एक साथ सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे ताकि जितनी भी आटे को ज़रूरत है पानी की, बस उतना ही पानी आटा ले। एक्स्ट्रा डालेंगे तो इसका हलवा बन जाएगा, डो नहीं बनेगा। और एग रोल के लिए आपको डो ना ही तो पतला गूंदना है और ना ही ज़्यादा टाइट गूंदना है। जिस तरह से आप रोटी के आटे के लिए गूंदते हैं ना, बस उसी तरह से आपको इसका भी डो बनाकर तैयार करना है। डो बनकर तैयार हो चुका है। अब पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे एक प्लेट से ढक कर रख देंगे और अब बना लेते हैं एग रोल के लिए स्टफिंग। तो गैस पर रख देंगे कढ़ाई और इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सरसों के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर लिए है प्याज, जिसे मैंने लंबे टुकड़ों में काट लिया है। अब प्याज को डाल देंगे ऑयल के अंदर और इसे मिक्स कर देंगे। और प्याज हमें ब्राउन होने तक नहीं पकाना है, बस प्याज का हमें हल्का सा कच्चापन निकालना है। तो एग रोल की स्टफिंग के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ प्याज और शिमला मिर्च का ही इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि आज और सब्जियों ने मेरे साथ आने से मना कर दिया है। उन्होंने कहा सिर्फ शिमला मिर्च और प्याज को ही लेकर जाओ, तो मेरे पास सिर्फ यही दो थे। तो मैंने सोचा क्यों ना एकदम simple और ईजी तरीके से ये एग रोल की स्टफिंग को बनाया जाए। आप चाहो तो प्याज, शिमला मिर्च, पनीर, कॉर्न, इन सब चीज़ों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्याज का जो कलर है वो पिंक हो चुका है और इतना पिंक हो गया, ब्लश कर रहा है। तो अब बारी है इसके अंदर शिमला मिर्च को बुलाने की। तो मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च ली है जिसे मैंने लंबे टुकड़ों में काटा है। अब शिमला मिर्च को भी डाल देंगे प्याज के साथ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और शिमला मिर्च को भी हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे भी हल्का सा कच्चा ही रखना है। अगर आप एग रोल को मैदे से नहीं बनाना चाहते और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ आटे का यूज़ कर सकते हैं। और अब डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, और ये मैंने लिया है एक छोटी चम्मच। अब इसे भी मिला देंगे। और इसके अलावा हमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाला इसके अंदर नहीं डालना है, फिर चाहे वो नमक हो या फिर लाल मिर्च का पाउडर हो, सिर्फ हमें इसके अंदर डालनी है काली मिर्च। मिर्च का पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुका है और जो सब्जियां हैं वो भी हल्की सी पक चुकी हैं। अब इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में।
सब्जियाँ मैंने एक कटोरी में निकाल ली है। एग रोल के लिए स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है, इसको रख देते हैं साइड में। तो अब डो को भी चेक कर लेते हैं क्योंकि उसने भी बहुत रेस्ट कर लिया है। तो अब प्लेट हटा देते हैं और डो को एक बार फिर से अच्छे से गूंद लेंगे। डो अच्छे से गूंद चुका है तो अब एग रोल के लिए पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे आटा रख लिया है और ये मैंने लिया है पलेथन, जिसे सूखा गेहूं का आटा भी बोला जाता है। उंगलियों पे लगा लेंगे थोड़ा सा पलेथन। अब लोई को तोड़ लेंगे। तो ये थोड़ी ज़्यादा आ चुकी है। आपको पराठा छोटा बनाना है या फिर बड़ा बनाना है, उसी हिसाब से आप लोई ले सकते हैं। अब लोई को हम अच्छे से गोल कर लेंगे। अगर लोई भी फटी फटी होगी तो पराठा भी अच्छा नहीं बन पाएगा। अब लोई को आटे में दोनों तरफ से कोट कर लेंगे और इसे बेल लेंगे। पराठा छोटा या फिर बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और पलेथन भी हमें बार बार नहीं लगाना है। अगर आपको लग रहा है कि आपका आटा चिपक रहा है तो आप पलेथन लगा सकते हैं। तो इस लोई का पराठा तो अच्छे से बेल चुका है और ये कितना गोल बना है, इसको रख देते हैं हम प्लेट में। आप दो दो करके भी बेल कर रख सकते हैं। तो ये तो मैंने अच्छे से बेल दिया है। इसी तरह से हम दूसरी लोई लेंगे और उसको भी गोल कर लेंगे। ये लोई भी अच्छे से गोल हो चुकी है। अब इसे भी सूखे आटे में कोट कर लेंगे और इसे बेल लेंगे। ये लोई भी अच्छे से बेल चुकी है। तो दो लोई मैंने यहाँ पर बेल ली है। अब इस लोई को भी हम पहली वाली लोई के साथ रख देंगे। अब ले लेंगे एक कटोरी, एक अंडा और एक चम्मच। अब चम्मच को अंडे के ऊपर से टन से मारेंगे और अंडा टूट जाएगा। ये अंडे होते इतने नाजुक है, अगर आप इसे हाथ से भी तोड़ोगे ना तो ये हाथ से भी टूट जाएगा। अब इसमें मैंने डाला है दो से तीन चुटकी नमक, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके अलावा आपको इसके अंदर लाल मिर्च या कोई भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं डालना है। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। गैस के ऊपर मैंने तवा रख दिया था जो कि हल्का गर्म हो चुका है। और अब तवे के ऊपर डाल देंगे बेली हुई लोई और लोई को एक साइड से पकने देंगे और गैस का जो फ्लेम है उसको आपको हाई रखना है। तो एक साइड से लोई अच्छे से सिक चुकी है। अब इसे पलट देते हैं। के दोनों तरफ ऑयल लगाकर इसे सेक लेंगे और चम्मच से पराठे को दबा दबा कर चारों तरफ से सेक लेंगे। ज़्यादातर लोग सुबह ब्रेकफास्ट में अंडा खाना पसंद करते हैं, फिर चाहे वो बुर्जी हो, ब्रेड ऑमलेट हो या फिर उबला हुआ अंडा हो। पराठे में कितना अच्छा कलर भी आ चुका है और ये कितने अच्छे से सिक भी चुका है। मैं आपको ये पराठा पीछे से भी दिखाती हूँ। तो ये पराठा तवे पे से हटा देते हैं और तवे के ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल और डाल दूंगी और जो अंडा हमने कटोरी में मिक्स करा था ना नमक के साथ, उसे डाल देंगे तवे के ऊपर। और ये तवा भी इतना बड़ा है कि ये अंडा पूरे तवे पे फैल चुका है। अब अंडे के ऊपर हम रख देंगे पराठा और ऑमलेट को नीचे से हल्का सा सेक लेंगे। वैसे ऑमलेट के शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि वो लगना उसे पराठे पे ही है। तो अब इसे पलट देते हैं और हल्का सा पराठा पीछे की साइड से भी सेक लेंगे।
तो ऑमलेट और पराठा दोनों आपस में चिपक चुके हैं और ये दोनों साइड से अच्छे से सिक भी चुके हैं। तो तवे से उठा के इसे प्लेट में रख देंगे। इसी तरह से हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। जो बिली हुई लोई है उसे डालेंगे तवे के ऊपर और जब तक वो सिक रहा है तब तक हम अंडे को फोड़कर कटोरी में डाल देते हैं और उसमें नमक डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब पराठे को पलट देते हैं और पराठा भी एक साइड से अच्छे से सिक चुका है। इसके ऊपर डालेंगे ऑयल और पूरे पराठे पर ऑयल को अच्छे से लगा देंगे। अब पराठा पलट देंगे और इस पर भी ऑयल अच्छे से लगा देंगे। अब पराठे को दोनों साइड से सेक लेंगे। और ये पराठा तो गुब्बारे की तरह फूलने शुरू हो चुका है और कितने अच्छे से गोल फूला है। तो अब इसे पलट देंगे और पीछे की साइड से भी सेक लेंगे। तो इस पराठे को भी तवे से हटा देते हैं और तवे के ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और फिटा हुआ अंडा डाल देंगे ऑयल के ऊपर। ऑमलेट के ऊपर रख देंगे पराठा और ये आपको चम्मच से या कंचुले से छुटाने की ज़रूरत नहीं है, आप हाथों से ही पराठे को इधर उधर करोगे ना तो वो आसानी से छुट जाएगा और चिपकेगा बिल्कुल भी नहीं। दोनों ही पराठे पर ऑमलेट अच्छे से लग चुका है। अब बारी है इसको सजाने की, तो ऑमलेट के ऊपर मैं डाल दूँगी म्योनी। आप एगलेस मेयोनी भी ले सकते हैं या फिर एग वाली मेयोनी भी ले सकते हैं और इसी के साथ मैं डाल दूँगी टोमेटो सॉस। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पूरे ऑमलेट पे अच्छे से लगा देंगे। आप टोमेटो सॉस की जगह शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर जो भी चटनी आपको पसंद है वो चटनी आप ले सकते हैं। सॉस ऑमलेट पर अच्छे से लग चुकी है तो ऑमलेट के ऊपर आप रख देंगे प्याज और शिमला मिर्च की स्टफिंग। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो स्टफिंग अच्छे से रख दी है और ये मैंने ली है ग्रीन चिली सॉस। अब इसे भी डाल देंगे स्टफिंग के ऊपर। ग्रीन चिली सॉस की जगह आप रेड चिली सॉस भी ले सकते हैं या फिर लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर मैं डाल दूंगी चाट मसाला। बस इसके अंदर अब हमें कुछ नहीं डालना है। अब इसका कर लेना है रोल। तो इस तरह से हम इसको बंद कर लेंगे और इसके ऊपर लगा देंगे टूथपिक, जिससे कि ये खुलेगा नहीं। तो ये लीजिए एग रोल बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम दूसरा एग रोल भी बना लेंगे। प्लेट में रखेंगे एग वाला पराठा और इसके ऊपर भी डालेंगे टोमेटो सॉस और मेयोनी और इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पूरे ऑमलेट पर अच्छे से लगा देंगे। तो ऑमलेट के ऊपर भी सॉस अच्छे से लग चुकी है। अब इसके ऊपर भी रख देंगे स्टफिंग। तो बन गया ना एकदम बाहर जैसा एग रोल घर पर ही। एक एग रोल आपको मिलेगा तीस या चालीस रुपए का, उससे सस्ता एग रोल आप घर पे ही बना सकते हैं। स्टफिंग रखने के बाद इसके ऊपर भी मैं लगा दूंगी ग्रीन चिली सॉस, चाट मसाला। तो ये एग रोल भी अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। मतलब इसको फिर रोल करने के बाद ये एग रोल भी अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। इसके ऊपर भी लगा देंगे टूथपिक। तो है ना कितना इजी तरीका घर पे ही एग रोल को बनाना। तो देर किस बात की है, आप भी एग रोल ज़रूर ट्राई करना और इसका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना मेरे इंस्टाग्राम पर। आप मुझे वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं।
तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा ना आप मेरी इस रेसिपी को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।